नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं a2z process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप aadhar card me mobile number को लिंक करवाए हैं तो aadhar card me mobile number link हुआ है या नहीं हुआ है, स्टेटस चेक करने का पोर्टल को बंद कर दिया गया है। अब आप पुराने वाले पोर्टल से स्टेटस को चेक नहीं कर सकते। अब दोस्तों नए पोर्टल के माध्यम से चेक कर सकते हैं कि मेरा aadhar card me mobile number link हुआ है या नहीं हुआ है। या फिर दोस्तों अगर आप चेक करना चाहते हैं कि मेरा बैंक अकाउंट में कौन सा mobile number link है, लिंक हुआ है या नहीं हुआ है, चेक करना चाहते हैं तो इस वीडियो में हम दोनों तरीका बतलाने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है UIDAI, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है UIDAI, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे अपना लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। aadhar card का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। सबसे पहले इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है वेरीफाई एंड आधार नंबर, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद aadhar card का न्यू ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है और इस पोर्टल पे सबसे पहले हम लाइव प्रूफ के साथ दिखा देते हैं कि aadhar card me mobile number link status check करने का ऑप्शन को बंद किया गया है या नहीं किया गया है। तो चलिए सबसे पहले इस प्रकार से हम नीचे चले आते हैं और दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है वेरीफाई आधार। दोस्तों इस वाले ऑप्शन पे जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख रहे हैं कि क्लिक नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इसी वाले ऑप्शन से चेक किया जाता था कि मेरा aadhar card me mobile number link हुआ है या नहीं हुआ है, कौन सा mobile number link है, इसी के माध्यम से आप चेक कर पाते थे। पर दोस्तों यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन को है कि बंद कर दिया गया है। अब इस ऑप्शन से आप नहीं चेक कर सकते हैं कि मेरा aadhar card me mobile number link हुआ है या नहीं हुआ है। अब आप दूसरे तरीका से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप चेक करना चाहते हैं तो सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में टाइप करना है आधार आयुष्मान। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए आधार का एक ऑप्शन दिख रहा है, आधार वाले ऑप्शन को टिक आउट कर देना है। टिक आउट करने के बाद इस प्रकार के पेज ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट के ऑप्शन पे तीन ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन दिख रहा है PMJAY, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है।
यहाँ पे सबसे पहले अपना स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना होगा, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट का नाम को सिलेक्ट कर लेना। इस बॉक्स में आधार नंबर को फिलअप करना होगा जिसका आप चेक करना चाहते हैं कि aadhar card me mobile number link हुआ है या नहीं हुआ है, कौन सा mobile number link है। तो चेक करने के लिए यहाँ पे आधार नंबर यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है। उसके बाद जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार से मोबाइल नंबर देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है मोबाइल नंबर का लास्ट फोर डिजिट यहाँ पे मोबाइल नंबर शो हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे कहने का मतलब यही है कि अगर आपके aadhar card me mobile mobile number link हो गया होगा तो दोस्तों इस प्रकार से ओटीपी सेंड कर दिया जाता है। आपके मोबाइल नंबर, जो मोबाइल नंबर लिंक हुआ है वही मोबाइल नंबर पर सेंड किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मोबाइल नंबर के यहाँ पे फोर डिजिट यहाँ पे मोबाइल नंबर शो हो रहा है। अगर आपके aadhar card me mobile number link नहीं हुआ होगा तो दोस्तों यहाँ पे जो है कि ओटीपी सेंड नहीं किया जाता है और इस प्रकार का एक नोटिफिकेशन यानी जो ओटीपी सेंड किया गया उसके बारे में यहाँ पे मोबाइल नंबर देखने के लिए मिल रहा है, इस प्रकार का शो नहीं होगा। तो आप समझ जाइए कि मेरा aadhar card me mobile number link नहीं हुआ है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आप बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर को लिंक करवाए हैं तो आप कैसे चेक कर सकते हैं कि मेरा बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर लिंक हुआ है या नहीं हुआ है, कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। तो चेक करने के लिए सबसे पहले लैपटॉप या फिर मोबाइल का ब्राउज़र को ओपन कर लेना और ब्राउज़र में टाइप करना है पी एफ एम एस। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है नो your payments, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे पहले यहाँ पे अपना बैंक का नाम को यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो चलिए इस प्रकार से हम सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट ओपन हो जाता है। देखिए इस लिस्ट में जो है कि स्टेट बैंक को सिलेक्ट करना है तो सबसे ऊपर में ही देखने के लिए मिल रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना bank account number fill up करना है। इस बॉक्स में confirm account number fill up करना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप करना है। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पर देखिए यही मोबाइल नंबर जो कि बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट का टू डिजिट यहाँ पे दिख रहा है और लास्ट का यहाँ पे थ्री डिजिट यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। यही मोबाइल नंबर बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। अगर आपके बैंक अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो नोट रिकॉर्ड फोन देखने के लिए मिल जाता है। तो इस प्रकार से आप किसी भी बैंक का चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।